आज मैं आपके लिए बहुत ही इजी बिना ओवन के बिस्किट की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए मैंने मैदा ले लिया है, सूजी ले लिया है और बेसन ले लिया है। तो मैंने यहाँ पे मैदा 500 ग्राम लिया है, बेसन यहाँ पे 200 ग्राम लिया है और सूजी 100 ग्राम लिया है। तो उसके साथ मैंने बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा का भी यूज़ किया है। बेकिंग पाउडर एक चम्मच और बेकिंग सोडा तीन पिंच चुटकी जैसा आप दीजिएगा। तो एक बाउल में मैं सबसे पहले डालडा दे दूँगी। तो आप डालडा की जगह आप घी और बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसी के साथ मैंने पिसी हुई शक्कर भी दे दी है और उसी शक्कर में मैंने दो तीन इलायची भी देकर पीस लिया था। तो अच्छी तरह से हम इसे मिला लेंगे। तो चम्मच के बजाय आप अगर हाथ से मिलाएँ तो ज़्यादा अच्छा होगा तो हाथ से बहुत अच्छी तरह से मिलता है या फिर आप बीटर भी यूज़ कर सकते हैं। डालडा ना ज़्यादा पिघला हुआ होना चाहिए, ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए। रूम टेम्परेचर वाला डालडा ठीक रहेगा और घी भी वैसा ही लीजिएगा और बटर भी ठीक वैसा ही लीजिएगा। तो अच्छी तरह से हम इसे फेंट लेंगे। तो थोड़ा सा मैंने नमक भी दे दिया है। तो अभी मैं हाथों का यूज़ कर रही हूँ तो हाथों से अच्छी तरह से मिला रही हूँ। एक चम्मच कलौंजी भी दे देंगे। तो मैंने यहाँ पे बहुत ही कम पिसे हुए शक्कर का यूज़ किया है, क्योंकि मुझे ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है। तो अभी मैं सबसे पहले यहाँ पर मैदा दे दूँगी और यहाँ पे उसके बाद बेसन भी दे दूँगी और सूजी भी। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिला लेंगे। बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा भी मैंने दे दिया है। तो उसी डालडा के साथ अच्छी तरह से सब मिला लेंगे।
अगर आपको मीठा खाना पसंद है तो आप और भी शक्कर का यूज़ कर सकते हैं।
यहाँ पे क्वांटिटी कुछ ज़्यादा है, इसलिए अब मैं अभी धीरे धीरे सभी अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप पानी का बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। इसमें हम अभी दूध लेंगे। दूध से हम धीरे धीरे सभी चीज़ों को मिला लेंगे। तो हमें इसका एक डो नहीं तैयार करना है, इसे सिर्फ मिलाना है हमें, ताकि जब हम हाथ में लें तो अच्छी तरह से वो बंध जाए। तो आप अपने ज़रूरत के अनुसार थोड़ा थोड़ा करके दूध देकर अच्छी तरह से मिला लीजिएगा।
ये बहुत ही सिंपल है और बनने में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, जब हम ऐसे इस तरह हाथों में लेंगे और जब गोल करेंगे, अगर ये टूट जाए तो अभी तक ये हुआ नहीं है तो हमें अभी और भी दूध मिलाने की ज़रूरत है। इसमें थोड़ा और दूध मिला देंगे हम। देखिए अभी ये गोल हो रहा है, इसका मतलब अभी ये पूरा ठीक है। तब कढ़ाई में मैंने बहुत सारा नमक दे दिया है तो ये नमक मैंने पहले भी यूज़ किया है बेकिंग के लिए। तभी हम टिन तैयार कर लेंगे या फिर कोई भी स्टील का प्लेट आप तैयार कर लीजिएगा। नीचे मैंने थोड़ा सा घी लगा दिया है। तब वहाँ से हम थोड़ा थोड़ा करके जो मिक्सचर है उठे उठाकर ऐसे गोल ऐसा बिस्किट जैसा तैयार करेंगे। और इसी तरह हम केक टिन में रख देंगे। और बीच बीच में से थोड़ा थोड़ा स्पेस रखिएगा ताकि जब ये फूले उसे फूलने की जगह चाहिए। और थोड़ा सा बीच बीच में से हम चपटा बना देंगे। या फिर इस बीच वाले पोर्शन में आप या फिर आलमंड भी दे सकते हैं या फिर कोई भी आपका ड्राई फ्रूट दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू का यूज़ किया है। अब धीरे से हम इस एल्यूमिनियम टिन को हम कढ़ाई में दे देंगे। तो हमें पहले जो हमने नमक से कढ़ाई में ये हमें प्री हीट करना है तो हम दो मिनट के लिए प्री हीट करके उसके बाद हम दे देंगे। तो अब मेरे पास यहाँ पे फॉइल पेपर था, इसलिए मैंने इसी से ढक दिया। तो अगर आपके पास नहीं है तो ज़रूरत नहीं है तो आप किसी भी ढक, ढक्कन से ढक दीजिएगा। तो इसे ये बिस्किट तैयार होने में लगभग बीस मिनट का समय लगा। तो बहुत ही झटपट तैयार भी हो जाता है। देखिए, बिस्किट तैयार हो चुके हैं। देखिए, इसके नीचे कितना अच्छा रेड कलर आया है। तो अभी कुछ देर और पकने की ज़रूरत है तो कुछ देर बाद हम फिर से देखेंगे। देखिए, इसके नीचे कितना अच्छा ब्राउन कलर आया है। इसका मतलब ये पूरी तैयार तरह से तैयार हो चुका है।
तो देखिए ठंडा हो चुका है तो हम अभी आपको तोड़ कर दिखाते हैं। ये कितना क्रिस्पी फ्लेकी बना है, बहुत ही कुरकुरा बना है। तो bakery जैसा बिस्किट आप घर में ही बहुत ही आसानी से तैयार करके खा सकते हैं। तो घर में बनाइए, सभी को खिलाइए और मुझे कमेंट कीजिएगा आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी। तो thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.